आप सभी का स्वागत हैं। आज हम जानिमाने साहितेकार यांचन्द मर्मर्वजी के विवेजनात्मक निबंद वेंच की सम्मेतना सुनते हैं। कभी यह शहर गांप हुआ करता था जहां की थंडी हवाएं स्वयम लोगों को पाल्वी में बिढ़ा कर लोरी सुनाया करती थी। आर्थिक विपनता तो बहुत थी पर तो खुशियां भी कम नहीं थी। लोगों का मन गांप की बहती हुई नदी की तरह स्वच्छ और पारदर्शी था। छोटी छोटी नैसरगी खुशियों में जीवन की संपोनता ढूंड लेने की कला सभी को आती थी। आवशक्ताएं कम और सहज हुआ करती थी। लोग फोले, सरल, महनती और इमानदार होते थे। पूरा गांप एक परिवार की तरह रहता था, सुख और दुख सभी आपस में मिलकर बांट लिया करते थे। इनके विश्वास और प्रेम की रखवाली गांप की बर्गत, पीपल और नीम किया करते थे, जिनकी जणे, लोगों की जणों से गुथी होई थी। सूरज की पहली किरन के साथ ही यहां हर दिन स्वर्ग उतर आता था, जिसकी मनोहर आपा, रात होते ही कच्ची मिट्टी के बढ़ें, घरों के बाहर, तिम्टिमाती होई लाल्टें की मत्हिम रोज्टी में, पसर कर तारों से भरे आकाश में परिवर्टित हो जाया करती थी सांस्क्रतिक मोल्यों, लोग परंपराओं और मानमीर गुणों से लपा लप भरे इस गाउं पर एक दिन क्रूर शहर की नजर पढ़ गए, और वह थीरे थीरे भूखे अजगर की तरह लेलने लगा, बर्गत और पीपल के पत्ते पीले पढ़ गए नीम की पत्तियां भय ग्रस्त होकर डालियों से चिपक गई, व्याकुल नदी अपनी लहरों को आचन में छिपा कर, तर्ट बंधों की घुल में सिर्व रखकर सिखने लगी चह चहाते पंजी अचानक चुप हो गए और बार बार अपने घौसलों में सोय हुए नंधे नंधे सलोने, फूल से बच्चों को देखकर सोचने लगे, कि इन्हें लेकर आखिर कहा जाएं, कभी सोचा भी नहीं था, कि परिवर्दन की आंथी इनका सब कुछ उड़ा ले जाएगी और इन्हें प्रवासी होने पर विवश्च करतेगी, गावानों का प्रेम उनकी आखों से आशु बनकर उबनने लगा, पेर कटने लगे, नदियां सूखने लगी, जीविक मिट्टी का गला दबा कर उसे मार डाला गया, उसके कोमल अंगों पर खुरत्रिम रसाय का मोटा लेप लगा कर उसे इतना कठोर बना दिया कि उसे बार बार रांदा जा सके, खेतों को निर्दैता पुर्वक सडग बना कर लोग इतने परसंद हुए कि अन्यपुर्णा की ममता का विलाग भी किसी ने नहीं सुना, विकास के सुनहरे भविश्य के नाम पर हरीतिम का विस्तार करने वाली भूमी को बज़र में बदल दिया गया, देखते ही देखते पीलियों की संचित मान्यताएं चर मराकर द्वस्त हो गई और मानव मोल्य बिखरने लगे, चौपाल पर गुमसुमपड़ी लखडी की बेंच, नैसर के छटा से संपन गाउं की प्राक्र प्रिमता का आकश्चक लिबास पहना कर शहर बना किया गया, लोग चौपाल का रास्ता भूल गए और बेचारी बेंच सून सान चौपाल पर अकेली पड़ी रह गई, पथरों की शहर में जब सांसी कम पढ़ने लगी, तो लोगों ने उजड़े हुए निर्वासित पार्क में पदल दिया, वर्षों से उपेक्षित बेंच को मानों, नया जीवन मिल गया, वर्षों पहले जब किसी ने सुविधा के लिए पेड़ के कुछ कटे हुए मजबुत हिस्सों को चुन कर गाउं की चौपाल के कोने में सलीके से जोड़कर इसे बेंच का रोग दि गाउं के चौपाल से लेकर शहर के पार्क तक नौ जाने, कितने लोग इस बेंच पर बैठे होंगे यह तो इसे याद नहीं है परन्टो, इतना अवश्याद है कि उस पर बैठने वाले प्राया, सभी लोग अपने अंदर एक उफनती हुई नदी लेकर आते हैं, जिसकी त की अथा पेडा सत्य अनभूतियों की अनकिनत थपेडों के संस पर्षों से प्रस्फोटित प्रकर संवेदन शीलततों के अतिविक्सित अनों ने एक दिन इस निरजीव बेंच की सोसुप्त संवेदना को जागरत कर दिया, उसकी मिश्प्राण देर की सूखी रगों में प प्रवाहित होने लगे, इस अत्भूत परिवर्तन की सुख़द अनुभूति ने उसे विश्मित कर दिया, पेड़ के कटने के बाद उसने कभी इस पुनरजन्म की कल्बना भी नहीं की थी, उसे पहले बार अपनी उपियों की ताका आभास हुआ, जिसके सुख का अनभू कर वह आनदित हो थी, दूसरों के लिए बहुत कुछ करने की ललक उसके मन में हिलोरे लेने लगी, परंतु वह चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती थी, अपने आस पास घटने वाली घटनाएं उसे विश्लित करने लगे, दिन प्रत दिन उसकी संवेदना प्रखर होती गई, औ धीरे धीरे उसके मन का हर कोना मानो जिने घटनाओं से विथित होने लगा, ये घटनाएं जैसे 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 उसके जीवन के खुर्दुरे पन्नों पर नया अध्याय लिखती गई, वैसे वैसे उसकी सोच और संवेदन शेलता पुर्ण मासी की चंद्रमा की तरह निखरती जली गई, जिस दिन उसे पानी और आशू में अंतर समझ में आया था, उस दिन वह घंटों रोती रही, उसे अच्छा लग रहा था कि वह मनुश्यों की तरह सोच सकती है, समझ सकती है, परन्तु उसे यह अच्छा नहीं लग रहा था कि मनुशे सब को जानते हुए भी पा पार्क में आने वाले हर व्यक्ति को वह बड़े ही ध्यान से देखती थी और उनकी पड़ताल किया करती थी, उनके बदन की भंगिमा और चलने के धंग से उनकी मन की छट पटाखक को बड़ी आसानी से पढ़ लिया करती थी, पार्क में टहलने वाला हर व्यक्ति उसके लि विया में वहां उनके जीवन में उतर कर बहुत ही सुक्षमता से हर आयां का विशलेशन किया करती थी, पहले उनकी बाते सुनकर उनके विवहार के अंति जोड तक पहुँचती, फिर उन्हें सवर्षक कर उनकी अनुभूतियों को बड़े सलीके से अपने विचारों में ढाल लेती थी, यह महसूस करके उसका मन दुखी हो जाया करता था कि लोगों की सोच उन्हें के चारों और बटक रही है, उनके आसपास क्या हो रहा है, इस बारे में वे पूरी तरह अनभिग्य हैं, अपनी छट पटाहट को अपने मन में दबाए गुए, सभी एक दूसरे को द इच्छाओं के साथ, विर्खंडित सोच की बैसाखियों के सहारे चलते हुए मनुशे को देखकर उसका हरदय छलनी हो जाया करता था, सोचने लगती गाम की वे दिन कितनी अच्छे थे, लोगों के विवहार में कितना अपनत्व, कितनी मिठास, कितना खुलापन हुआ करत था, सभी के मन में शांती, मुख पर प्रसनता और ह्रदय में संतुष्टी हुआ करती थी, ये सब आज किसी के पास नहीं है, आज लोगों के पास पैसा, सुविधा, संपनता और अंगिनत साधन है, परन्तु आंतरिक सुख का एक भी सामान नहीं है, जीवन को तराशनी की ह लोग जीवन से ही दूर हो गए हैं, पार्ग में लोगों को टहलते हुए देखकर उसे संतोष होता था, कि लोग एक एक सास चोडने की होड में लगे हैं, लोगों के अंदर जीने की इच्छा तो प्रबल है, परन्तु वे किसलिए जीना चाहते हैं, यह किसी को भी नहीं मा होती है, जब पार्ग में कई लोग इकठे होकर जोर जोर से ताली बजाते हैं, खुश होने का अभिने करते हैं, और क्रतिम हसी चेहरे पर पोत लेते हैं, समझ में नहीं आता, जो अपने अंदर है ही नहीं उसे बाहर ढूनने का क्या अभिप्राय, प्रकृती प्रदित, आ कौन सा सुख मिल पाएगा, कितना खुश बदल गया है, मनोशी जितना संपन हुआ है, उतना ही बेबस हो गया है, पहले लोग जीवन की खुशियां बाटने की बाते किया करते थे, परन्तु आज, एक दूसरे की खुशियां छेनने की बात करते हैं, जीवन के मूल में जहा हमारे पुर्खों ने आनंद की स्थापना की थी उसका स्थान, उल्जं, पीड़ा, विशार, म्रिवतरशना, बेवसी और भैने ले लिया है लोगों को ना जाने, क्या खोने का डर है लोग अपनी परिन्यती अपनी हाथों से लिख रहे हैं और किसी पुर्वन योजित घटना की तरह घटित होते जा रहे हैं उनकी छटपटा हट का सबसे बड़ा कारण उनकी अपनी लालसा और दुशित विचार हैं वे इसे अच्छी तरह जानते हैं परन्तु जानबोश कर अनभिग्यवने हैं मनुष्य होने की प्रस्तावना पर उन्होंने स्वयम प्रच्न चिन्न लगाया है जीने का स्वांग रशने वाले ये लोग स्वयम अपनी हत्या के तोशी हैं बोड़ी भेंच ने कई पीडियों का ओदय और अपसान देखा है लोगों को प्रकरती के सुंदर्तम स्रजन मानाव देख की जूठी विश्वियस नियता के बल पर समय को चुनावती देते हुए देखा है और समय के उसी चुमबकी ये ग्रव में लोगों को समय औसमय समाते हुए भी देखा है जिन बच्चों की निश्चल हसी को चिडियों का स्वर बनते हुए देखा है उन्हीं बच्चों के चहते बच्चमन को उमर की सीड़ी पर पाव दर पाव चड़ते हुए बुढ़ापे की औसहाय सिस्कियों में ढलते हुए भी देखा है जहां कुछ भी सहेजने जैसा नहीं है सिवाए विचाह की सुन्दर्ता और जीवन मुलियों के पारदर्शिश जीवन को लोगों ने विबिन प्रकार के आदंबरों से ढग रखा है समय सभी को स्वयम को साधने का परियाप्त समय देता है परंतु समय को क्रोर कहने वाला मनुश्य समय से भी आगे निकलनी की चाह में अपना सब कुछ गवा बैठता है अपनी जीवन की लंबी यात्रा में इस बेंच ने गुमान करने वाले नाजाने कितनी लोगों के मानसिक तत्तों को तार-तार होकर बिखरते हुए देखा है अशेश को शेश और विशेश को अवशेख होते हुए देखा है समय के परिवर्तन की इस अगनी में और भी बहुत कुछ छुल्जा है इतना कि आखे बंध होने पर भी सब कुछ साफ दिखाई देता है किसी ने कलपना भी नहीं की होगी कि इतने अल्ब समय में मानविय गरिमा का इतना पतन हो जाएगा वैचारिक मुल्यों की आत्मा पल पल तूट कर विखर रही है समाज की नीव जो उचे आदर्शों और आचरण की शुचिता पर डाली गई थी उस पर तिकी सामाजिक प्रतिबदता की हाथ में नैतिकता खुले आम निलाम की जा रही है सभ्यताओं को विगटिप और अपमानित होते देखकर भी लोग चुप हैं यह सब देखकर बेंच की सम्मिधना चिंखार उती है फिर भी मनुशे की त्यंद्रा भांग नहीं होती यह जानते हुए भी कि शरीर नश्वर है, सासी सिमित है धर्ती पर उनका अस्तित्व, प्रकृति के अधिती से अधिक कुछ भी नहीं है फिर भी वे स्वयम से उपर उठकर नहीं सोचते और अपने अहंकार व्या मोह की कंदराओं से पाहर नहीं निकल पाते सब कुछ जानते हुए भी, लोग विगडन के रास्ते पर चल कर सामाजिक विकरतियों के कारखवन रहे हैं मनुश्य प्रकृति का एक मात्र ऐसा प्राणी है, जो अपने हाथों से विश घोल कर पी रहा है विकास अतियावश्यक है, परन्तु विकास के नाम पर आधुनिक्ता का जो जहर बोया जा रहा है, वह प्राणगा तक है ऐसा विकास जो जीवन से तादात में स्थापित न कर सके भला किस काम का विकास और विध्वन्स की कहानी एक दूसरे के सापेक्ष चलती है विकास ने जब भी संतुरन खोया विध्वन्स का जन्म हुआ विकास का सपना सबको प्रिय है और यह समाज की नीतांत आवशकता भी है परन्तु विकास की दिशा, गती, सीमा और परिणां के बारे में भी विमर्श होना आवशक है विकास जन्परिस्तितियों में हमारी पहचान और समेदना कितनी सुरक्षित है इसका भी पूर्व निर्धारन होना चरूरी है आर्थिक व्यामों और आधनिकता जन्य विकरतियां अगर मानुए संबंधों की गरिवा को कलंकित करने लगे और सांस्प्रतिक छरण का कारण बन जाए तो समझ लेना चाहिए कि हम जिस विकास के नाम पर गौरवानवित हो रहे हैं वह हमें विध्वन्स की ओर ले जा रहा है और आज हम उसी स्तिती से गुजर रहे हैं बेंच बहुत उदास और उद्दिग्न है उसने तो गाउं से शहर बनने की प्रकडिया और फिर आद्वने की करण में सकारात्मक भविश्य की परिकल्पना की थी और कभी सोचा भी नहीं था इस शहर में गाउं की छटपटा हट इतने वर्षों बाद भी जीवित रहेगी बेचारी बुड़ी बेंच के लिए यह सब और अधिक देखवाना संथाव नहीं था वह कमजोर और बीमार अवशे थी परन्तु तूटी नहीं थी प्रकडिय की सबसे सुन्दर संद्रचना मनुष्य की आदिम संस्क्रती को और अधिक विसरजित होते हुए नहीं देख सकती थी उसने निर्नलिया कि मनुष्यों की आने वाले पीडियों की आखोती इस अगनी कुंड में नहीं होने देगी और सब्विता विहीन विकास के विरोध में अपनी आवाज उठाएगी परन्तु उसकी आवाज आज तक किसी ने भी नहीं सुनी आज भी शहर के पार्क में उदास पड़ी बेंच हर उस व्यक्ती में मनुष्यता की जड़ें ढूंती है जो उस पर थोड़ी देर के लिए बैखता है उसकी आखें आज भी टक टकी लगाए उस व्यक्ती का रास्ता देख रही है जो विस्थापित हुए मानों संक्रती को विकास की उची उची मिनारों में पुना स्थापित कर सके उसे विश्वास है कि वह दिन अवश्य आएगा जब उसकी आवाज क्रांती का उद्धोश बनकर पूरी प्रकरता से उगरेगी बस डर इस बात का है कि तब तक कहीं देर ना हो जाए क्या आपने किसी पार्क में कभी किसी बेंच की आवाज सुनी है अगर नहीं तो सुनने का प्रयास अवश्य कीजिए क्या पता आपके कारण दरकती हुई मानमे बूलियों की विरासर पूरी दरक तिरोहित होने से बच जाए और विकास लाए